तो ऐसे समझेंगे कि हम estrogen है यहां पर SSH है और यहां पर LH है हम SSH को रोक रहे हैं negative feedback दे रहे हैं और LH को positive feedback दे रहे हैं LH को बुला रहे हैं LH को invite कर रहे हैं ठीक है अब जो दूसर हॉर्मोन है progesterone वो ऐसे काम नहीं करता है जैसे हम लोग देखें कि estrogen opposite काम कर रहे है SSH को तो रोक रहे, लेकिन LH को बुला रहा है, तो वो opposite काम कर रहे है, SSH को negative feedback देखे और LH को positive feedback देखे, पर progestron ऐसा नहीं करता है, progestron बिल्कुल बक्षपात नहीं है, progestron दोनों को या तो रोकता है, या तो दोनों को बुलाता है, ठीक है, यह depend करेगा progestron के amount पे, कि progestron कि amount में, अगर progestron low amount में, कम है, तो उसको जरूरत है इन दोनों का, ठीक है, तो वो दोनों को बुलाएगा, progestron दोनों को poverty feedback देगा, SSH को भी और LH को भी, कि हा तुम दोनों आओ, हमको तुम दोनों का जरूरत है,